ओम शांति। आज का क्लास का टाइटल है, महान भाग्यशाली वह है जो लौकिक को अलौकिक में परिवर्तन कर दे, पिताव्रत और सतीव्रत बनकर रहे। दादी जानकी जी का क्लास है फोर्टीन फरवरी 2006 का। हम बाबा के बच्चों की एंगेजमेंट के साथ साथ शादी भी हो जाती है। पक्का सौदा कर लेते हैं। किया है बाबा से पक्का सौदा? कहे हाँ जी बाबा। मैं कहूँगी, इन जैसा कोई नहीं मिलेगा। वो कहेगा, इन जैसी सच्ची सजनी कहाँ मिलेगी? तो पिताव्रत और सतीव्रत। पिताव्रत में कोई वर्षे की परवाह नहीं करेगा या ज़बरदस्ती वर्षा ले लेगा। सतीव्रत में यह सब नहीं चलता है। सतीव्रत में सच्चाई, ईमानदारी और वफादारी चाहिए। जैसे चलाए हाँ जी। पिताव्रत में कभी हूँ हाँ करेगा, सतीव्रत में कभी नहीं करेगा, नेवर। जैसे मम्मा बाबा के बाजू में बैठ सारा टाइम बाबा को देखती रहेगी। कभी सामने में मम्मा ने हमको नहीं देखा होगा। शुरू के दिनों कराची में बाबा तीन तीन घंटे मुरली चलाता था, फिर धीरे धीरे टाइम फिक्स कर लिया। बाबा मुरली के समय कारोबार की बात कभी नहीं करेगा। हाँ, जितना ज़रूर कहेगा, आज टोली क्या मिलेगी, माना जो ज़रूरी है वो बातें करेगी मुरली में बाबा। बाबा और कोई कारोबार नहीं बताएगा, बाकी और कोई कारोबार नहीं लेते थे बाबा मुरली में। मुरली के बाद भी फौरन कारोबार नहीं, मुरली के बाद मुरली का रिवीजन कराते थे। तो उसी नशे में मीठी मीठे अनुभव में खो जाते थे। वो फीलिंग है सदा स्मृति स्वरूप रहने में मदद करती है। अपनी व अन्य की पुरानी बात अगर भूलना सहज नहीं लगता है तो योग नहीं है। अगर पुरानी स्मृति के आधार से व्यवहार में आते, बोलचाल में टॉन्टिंग की ट्यूनिंग सुनाई देती, तो यह भी योगी के लक्षण नहीं। योगी के जीवन में अलौकिकता व दिव्यता होने कारण उसके बोल अर्थ सहित होंगे, स्वीकार करने लायक होंगे। अलौकिकता में लौकिकता मिक्स न हो। कोई गिने चुने बाबा के बच्चे हैं जिन्होंने फट से लौकिक से अलौकिक जीवन बना दी, तो ऐसे बाबा के बच्चे कोई भी आगे जा सकते हैं।
हमारे पास अगर निश्चय का बल है तो उड़ाने वाले को इजी हो जाता है। हमें निश्चय का बल उड़ा लेता है। उड़ने वाले को उड़ना है तो उड़ाने वाले को ऊपर खींचने में देरी नहीं लगती। पर अभी यहाँ ही बैठना है, यहाँ की दुनिया को ही देखना है, यहाँ के संस्कार अनुसार चलना है। तो बाबा भी आखिर देखता है। बाबा ऐसे हम बच्चों को छोड़ता नहीं है। कोई भी घड़ी आए बच्चा उड़े। अपनी चॉइस का भी बंधन है। इतना बड़ा चांस मिलता है, फिर भी कोई और चॉइस रखता है तो उसे क्या कहे? बाबा इतना बड़ा चांस देता है उड़ने का, पर यदि हमने उड़ने की चॉइस ही नहीं की तो क्या कहेंगे? अभी तक जिसके मन में है कि मेरी तो यह चॉइस है, तो वह भी कहेगा अच्छा भले। फिर बाबा भी बच्चे को कहेगा भले बच्चा, जैसी आपकी पसंद वैसा करो। बाबा कितना ऊंच उठाने का चांस दे रहा है। लॉटरी मिल रही है। अचानक किसी को लॉटरी मिलती है तो वो पागल हो जाते हैं ना, हाँ, खुशी के मारे पागल हो जाते हैं। यहाँ भी कोई लॉटरी मिलती है तो पागल बन जाते हैं। कितनी बड़ी राजाई मिलती है तो अपने दिल से बातें करो। बाबा ने क्या दिया है, कितना दिया है, तो दिल में और कोई बात आती ही नहीं है। तो लौकिक को अलौकिक में बदल लेना है। यह है महान भाग्यशाली का काम। भाग्य बनाने की लॉटरी मिली है तो कोई भी बात दिल में, मन में रखने के लिए जिसके पास स्थान ही नहीं है, वही औरों को आप समान बना सकेंगे। मन में कोई और बात रखने के लिए जगह ही नहीं होगी तो दूसरों को हम बाप समान बना सकते हैं, आप समान बना सकते हैं। आप समान बनाने वाले को देख के प्रेरणा मिलती है कि इन जैसा मेरे को पुरुषार्थ करना चाहिए। हमारे पुरुषार्थ से दूसरों को प्रेरणा मिले। पहले बाबा कहते थे, बच्चे दूसरे को भी आप समान बनाओ, लेकिन आप समान बनाना माना अपने जैसा बनाना। मेरे में कुछ कमी कमजोरियां भी होंगी तो इस बेचारे की क्या गति होगी। अभी बाबा कहते हैं, बच्चे बाप समान बनो और बनाओ।
बाबा को सामने रख के इशारा दो, ताकि वह भी समानता में आ जाए, ऊंचे पुरुषार्थ में समानता आ जाए। हर बात में न्यारे बनने में और भाग्यवान बनने में, खुशनसीब बनने में समान तो क्या, इससे भी आगे बढ़े, हुँ? हमारे से भी आगे बढ़े, वो ऐसी शुभ भावना हो सभी के लिए। कभी कोई बड़े ऊंचे महारथी को भी किसी से ईर्ष्या हो जाती है, वो नहीं चाहेंगे कि यह आगे चला जाए और मैं पीछे हूँ, हुँ? परंतु सच्चा पुरुषार्थी इस बात को भी असूल नहीं देखता है। ऐसे नहीं सोचेगा कि भाई ये तो मेरे से भी आगे जा रहा है, नहीं। अपनी घोट तो नशा चढ़े, जो ओटे सो अर्जुन। आज मुरली में भी बाबा ने कितने अच्छे से डेफिनेशन बताई ना अर्जुन की, और कैसे हमें अपने अंदर जो बाबा कहता है उसे धारण करना है, अर्जन करना है। जो आपे ही करे वो देवता। तो हम किसी को देख करके आगे नहीं जा सकते हैं। गुण उठावे पर अपनी घोट तो नशा चढ़े। जो आपे ही करे, बाबा को देख कर करे, वही देवपद पा सकता है। ऐसी अच्छी अच्छी ऊंची ऊंची बातें हैं, उसको छोड़ करके हम बीच की बातों में क्या करें? हम्म, क्यों रहे बीच की बातों में हम इतनी अच्छी अच्छी बातें छोड़कर? जो खुद ही बीच भंवर में भटक रहा है वो औरों को क्या रास्ता दिखाएगा? उनके संग में तो और ही भटकेंगे। तो हर एक अपने पुरुषार्थ में एक बाबा को सामने रखे, सीधी राह पर चले, न इधर देखे न उधर देखे, न पास्ट की बातों का कोई चिंतन करे, फ्यूचर का फिक्र अब करे, ऐसा केयरलेस होकर न चले। दिन रात अपने पुरुषार्थ के लिए इतनी धुन लगी रहे, तभी शंख ध्वनि होगी, आवाज दूर तक पहुंचेगा। तो पुरुषार्थ ऐसा हो जो हमारा चिंतन शुद्ध श्रेष्ठ बनता जाए। आपस में दस पंद्रह होंगे तो कहेंगे मैं अच्छी हूँ, और सब कहेंगे हाँ यह अच्छी है। लेकिन जब मधुबन में पाँच सौ हजार के बीच में आएंगे फिर देखे, अभी तो लाखों बीके हो गए हैं। उसके बीच में बोले, हर कोई बोले हाँ यह अच्छा है। बाबा भी सर्टिफिकेट देवे ना।
तो अपने ऊपर इतना ध्यान रखना पड़ेगा। हम्म, तो इतना अटेंशन हमारे ऊपर हो कि हम सभी के, हाँ, जैसे बाबा कहते हैं तीन सर्टिफिकेट, एक है आप पसंद, दूसरा बाप पसंद और तीसरा परिवार पसंद। तो हर कोई आप पसंद तो होता ही है, हर कोई ये समझता है मैं राइट हूँ, मैं सही हूँ, परंतु श्रीमत अनुसार चलना ये आप पसंद। जब ऐसे आप पसंद बनेंगे तो बाप पसंद बनेंगे, और जहाँ बाप पसंद बनेंगे तो वहाँ परिवार का भी सर्टिफिकेट मिल जाता है। <clears throat> तो अपने ऊपर इतना ध्यान रखना पड़ेगा। हमें न सिर्फ पास होना है, लेकिन पास विथ ऑनर में आना है। जो एक मिनट भी बाबा को भूलेंगे वो पास विथ ऑनर में नहीं आएंगे। सुना, कितनी गुह्य पॉइंट है। एक मिनट भी बाबा को भूलेंगे तो पास विथ ऑनर में नहीं आएंगे। तो कितना अटेंशन हमारा एक एक मिनट पर होना चाहिए। जो श्रीमत को सिर माथे पर रखेंगे, अपनी मनमत नहीं चलाएंगे, वही पास विथ ऑनर बनेंगे। अच्छा, ओम शांति। हम्म, तो ऐसे पास विथ ऑनर बनने के लिए, हम्म, ओटे सो अर्जुन बनने के लिए बहुत अच्छी तरह से हम्म, इस बात, इन बातों को, गुह्यता को समझे। यदि अभी भी ऐसा लगता है कि हम्म, कुछ कुछ पॉइंट्स वापस सुननी चाहिए और ज़रूर सुननी भी चाहिए, तो ये क्लास को हम हाँ, रात्रि तो सुन रहे हैं, परंतु कल भी जब भी दिन में समय मिले तो सुने, ताकि महान भाग्यशाली की परिभाषा इसमें बताई है। हम्म, दादी जी प्रैक्टिकल जीवन में काफ़ी सारी पॉइंट्स प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके सुनाती थी ना। हम भी वो प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन लाने के लिए जितना ज्ञान को अर्जन करेंगे, सुनेंगे उतना ही तो अर्जन करेंगे ना। दादी जी ने प्रैक्टिकली अपने आप को बताया। बाबा से पूछा, बाबा मैं तो थोड़ी देरी से आई हूँ, बाकी तो सब मेरे से पहले आए हैं, तो मैं नंबर वन में कैसे जाऊँ? तो बाबा ने उन्हें कहा मुरली बार बार पढ़ो। तो दादी जी रोज़ बारह बार मुरली पढ़ती थी। सोचो, तो हम भी महान भाग्यशाली है ना। तो ऐसे लौकिक जीवन को अलौकिक जीवन में कैसे परिवर्तन करें, कैसे हाँ, अपने जीवन को बाप पसंद, परिवार पसंद और आप पसंद बनाए। तो ये क्लास हम कल दिन में दो बार सुनेंगे और कमेंट में ओम शांति लिखेंगे, ताकि हमारा अटेंशन जाए कि हमने किया कि नहीं। माना वो आपका अटेंडेंस भी आ जाएगा, फिर आपको चार्ट में लिखने की ज़रूरत नहीं है कचहरी ग्रुप में, ऑटोमेटिकली एडअप हो जाएगा बाबा के पास। अच्छा, ओम शांति। कल सुबह मिलेंगे अमृत वेला लाइव चार बजे, योग, भोग, पानी चार्जिंग और मुरली के लिए। रोज़ की तरह रात्रि क्लास में पौने नौ बजे।
अच्छा, शुभ रात्रि। ओम शांति।